चाहे बाइक तुम चलाओ, चाहे ट्रक में ही चढ़ जाओ, चाहे पैदल चल के उल्टे सीधे मुद्दे पे अड़ जाओ, चाहे पैदल चल के उल्टे सीधे मुद्दे पे अड़ जाओ, सीटें लाएंगे तीन सौ के पार मोदी जी, सीटें लाएंगे तीन सौ के पार मोदी जी, चौबीस में फिर से चलाएंगे सरकार मोदी जी, चौबीस में फिर से चलाएंगे सरकार मोदी जी। इनका गठबंधन है फर्जी, कैंची एक पच्चीसों दर्जी।
अच्छी लाइन है यार, लाइन तो बढ़िया है।
उम्मीद से अच्छी लाया है भाई ये।
इनका गठबंधन है फर्जी, कैंची एक पच्चीसों दर्जी, होगी आपस में तकरार चलेगी अपनी अपनी मर्जी, होगी आपस में तकरार चलेगी अपनी अपनी मर्जी। सब गलत फहमी देंगे सुधार मोदी जी, सब गलत फहमी देंगे सुधार मोदी जी, चौबीस में फिर से चलाएंगे सरकार मोदी जी, चौबीस में फिर से चलाएंगे सरकार मोदी जी। कि कैसी गलबैयां हैं करते, देखो लोगों को, कैसी गलबैयां हैं करते, देखो सभी करप्शन कर्मी। मैं शब्द नया लाया हूं, करप्शन कर्मी। कैसी गलबैयां हैं करते, देखो सभी करप्शन कर्मी, जनता की सेवा तो छोड़ो, सबको पीएम पद की गर्मी, जनता की सेवा तो छोड़ो, सबको पीएम पद की गर्मी, सबको पीएम पद की गर्मी, सबको पीएम पद की गर्मी, सबकी गर्मी को देंगे उतार मोदी जी, सबकी गर्मी को देंगे उतार मोदी जी, चौबीस में फिर से चलाएंगे सरकार मोदी जी, चौबीस में फिर से चलाएंगे सरकार। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, thank you, thank you.
एक बड़ा पुराना सा शेर था, कहते हैं ना कि आशार मेरे, ये मंच के लिए है और आपके किशोर भाई के लिए, कि आशार मेरे यूं तो ज़माने के लिए हैं और कुछ शेर फ़कत उनको सुनाने के लिए हैं, और आँखों में जो भर लोगे तो कांटों से चुभेंगे, कुछ ख्वाब तो पलकों पे सजाने के लिए हैं।
क्या बात, इससे मेरा क्या संबंध?
है ना? ये अभी आप चौबीस, हाँ, चौबीस में फिर से लाएंगे सरकार मोदी जी ना, कि ये ख्वाब तो पलकों पे सजाने के लिए हैं, अब यूं ही नहीं ठीक के हर दर्द मिटा दें, दर्द तो सीने से लगाने के लिए।
अच्छा जी, आए हाय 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 हाय, आहा, वाह सुरेंद्र जी, वाह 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 वाह।
तो चौबीस, चौबीस की सरकार, चौबीस की सरकार तो भूल जाओ गौरव भाई।
इन्होंने शेर से कहा तो मैं शेर से ही कह देता हूं कि इनको भी तो थोड़ी सी आशा चाहिए ही चाहिए। तो मुझको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन दिल बहलाने के लिए ये ख्याल भी अच्छा है गालिब। तो आप भी थोड़ा सा तो अपने आप में इनको रहना ही चाहिए कि 24 तक लड़ेंगे तो तभी जब तक खड़े रहेंगे, कम से कम खड़े तो रहने दो 24 तक, तभी तो लड़ेंगे।
चलो।
जो सच्चे कार्यकर्ता उनके सबरमान बह जाएं, वो कुछ बोले नहीं चुपचाप ही हर दर्द सह जाएं। लगी है दौड़ बस अपनों को ऊपर ही उठाने की, जमीनी कार्यकर्ता तो जमीनों पर ही रह जाएं।
आहा आय बहुत आय हाय आहा
मैं
बढ़िया है,
वाह वाह,
यादव जी, जमीनी
वाह,
जमीनी कार्यकर्ता जमीनों पे आय हाय
जमीनी कार्यकर्ता तो जमीनों पर ही रह जाएं राजपूत जी। और मैं इशारे में कहूंगा यही सच है कि राहुल जी गलत फहमी में रहते हैं, विरोधी तीर मारे तो बड़े खुश हो के सहते हैं। तुम्हारे दल के नेता कल मिले हंसकर के ये बोले, यहां कहना है वो जाकर विदेशों में वो कहते हैं। आपके आदमी। और युवा शक्ति को बढ़ाने की बात मैं समझता हूं मेरे सारे कवि इस बात का समर्थन करेंगे। और युवाओं, ये आज का मुक्तक है, युवा शक्ति को आगे करने की बस बात करते हैं, युवा शक्ति को आगे करने की बस बात करते हैं, मगर 24 की सोचें खरे वो कब उतरते हैं,
स्वागत।
हाँ
मगर 24 की सोचें खरे वो कब उतरते हैं। सचिन और जीतू पटवारी कहीं पीछे न रह जाएं। मध्य प्रदेश राजस्थान। सचिन और जीतू पटवारी कहीं पीछे न रह जाएं, कमल हैं दिग्विजय हैं तो कहीं गहलोत दिखते हैं।
हाँ
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत प्रणाम।
बहुत बढ़िया।
मैं जल्दी से एक मजेदारी की कविता आपको सुनाता हूं। राहुल जी लद्दाख गए और वहां से उन्होंने ये बयान दिया कि भाई चीन ने यहां घुसपैठ की हुई है, अंदर तक घुसे आए हैं। तब कविता सुनो, एक एक पंक्ति आनंद लेना। राहुल जी लद्दाख जाकर चीन की घुसपैठ देखे आए, हो सकता है चंद्रयान लैंड हुआ है या नहीं ये देखने के लिए चांद पर निकल जाएं।
यार कमाल,
आय हाय वाह
और ये हो भी सकता है, मैं साबित करता हूं, देखने के लिए चांद पे निकल जाएं। और हो भी सकता है क्योंकि उनकी यात्राओं में भविष्य की झांकी है। पैदल, bike, car, tractor, truck, plane सब पर तो घूम ही चुके, बस एक रॉकेट ही बाकी है।
वाह वाह आय हाय
यार मजा आ गया भाई आज का, आज का सर्वोत्तम, सर्वोत्तम भाई, जिंदाबाद आज का, वाह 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 भाई कमाल।
बहुत गजब।
बस बस एक रॉकेट ही बाकी है। इस समय लद्दाख गए हैं, वहीं की समस्या उनके बयान में है। पार्टी को उन्हें बताना चाहिए कि चुनाव वहां नहीं, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान में है।
आय हाय हाय हाय
राजस्थान में है। या हो सकता है कार्यकर्ताओं के मन में डर हो, कोई कहे या न कहे कि जब तक चुनाव निपट नहीं जाते भाई यहां से दूर ही रहे।
बहुत अच्छा व्यंग पुनीत।
तू खा गया, खा गया बेटा।
कि जब तक यार चुनाव निपट नहीं जाते भाई यहां से दूर ही रहे। अच्छा, किसी शुभचिंतक ने कहा होगा, ये बाइक वाइक लेके क्यों चले गए, किसी शुभचिंतक ने कहा होगा दिल जलाने से अच्छा पेट्रोल जला लीजिए।
ओए होए आहा,
अंतिम लाइन दे रहा हूं, दिल जलाने से अच्छा पेट्रोल जला लीजिए, 24 में देश चलाने को तो मिलेगा नहीं, आप मोटरसाइकिल चला लीजिए। वाह वाह धन्यवाद।
कोई कमाल पुनीत, बस। ओए होए।
चिं-, चिंता मत कीजिए, रॉकेट, रॉकेट पे भी जाएंगे, देश भी चलाएंगे और मोटरसाइकिल भी चलाएंगे।
के मिल रही है उन्हें जो शोहरत, तुम्हें वो शोहरत हजम नहीं है। जो विश्व हमको लगा है देने, तुम्हें वो इज्जत हजम नहीं, तुम्हें वो इज्जत हजम नहीं है। और एक सवाल ये भी है, अभी हाल ही में जो कल घटना हुई उस पर भी कई लोगों के ट्वीट मैंने देखे, ऐसे लग रहे थे जैसे जो चंद्रयान के रॉकेट से धुआं निकल रहा था वो उनकी ट्वीट से निकल रहा हो। तो वहां से एक शेर ट्वीट से, ट्वीट से, ट्वीट से, हाँ सुनो।
ये भी बेहतर है, ट्वीट ही कहा आपने।
अब उस धुएं से मैंने एक शेर बनाया है, आपको अच्छा लगे और इन, और इन लोगों पे सही बैठ गया हो तो तालियां आपसे मांगता हूं।
पहली बार धुएं का शेर सुनेंगे।
लहर गया चांद पे है तिरंगा, निशाने भारत भी छप गया है, निशाने भारत भी छप गया है। लहर गया चांद पे है तिरंगा, निशाने भारत भी छप गया है, कि इस बदौलत मिली जो दौलत, तुम्हें वो दौलत हजम नहीं। कि इस बदौलत मिली जो दौलत, तुम्हें वो दौलत हजम नहीं है। और एक शेर सुनिएगा, बार बार सवाल उठाते हैं, राफेल में ये हो गया, अभी आपने देखा 15 अगस्त पे देसी तोपों से सलामी दी गई, ये हमारे लिए गर्व का विषय है, इनको हजम नहीं होती। वहां से भी एक शेर सुनना। गगन में राफेल, जमी पे तोपें, समंदरों में विराट बेड़ा, बताओ प्यारे बढ़ी हमारी, तुम्हें ये ताकत हजम नहीं है। बताओ प्यारे बढ़ी हमारी, तुम्हें ये ताकत हजम नहीं है।
वाह भाई वाह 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 वाह
और शेर आखिर जिस पर आपकी तालियों का महोत्सव देखना चाहता हूं, मुगल लुटेरों को अब नहीं हम प्रताप चेतक को पूजते हैं।
वाह वाह वाह।
मुगल लुटेरों को अब नहीं हम, मुगल लुटेरों को अब नहीं हम प्रताप चेतक को पूजते हैं, यही है अपनी असल विरासत, क्या ये विरासत हजम नहीं है? ये है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।
मुझे नहीं मालूम था।
पर आपको तो बोला ही नहीं उन्होंने, उधर बोल रहे थे।
नहीं नहीं सर। <laughs> नहीं नहीं, मैं इन्हीं की बात कर रहा हूं कि मुझे नहीं मालूम था कि ये ताकत नई नहीं है या ताकत पुरानी है। हम तो सनातन काल से मजबूत हैं। और जो 1948 से 1760 करोड़ का बजट था, जिसमें हमने हथियार नहीं खरीदे, हमने भाखड़ा नंगल डैम बनाया, रेल बनाई, एम्स बनाए, हमने रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाए, जिस रिसर्च इंस्टीट्यूट की वजह से आज हम चंदा मामा पर हैं। वो आज का नहीं है, ऐसा नहीं था वो। और एक पाकिस्तान के, दो पाकिस्तान के, हरित क्रांति की, दुग्ध क्रांति की, राइट टू इंफॉर्मेशन दिया, राइट टू फूड दिया, राष्ट्रीयकृत बैंकों को किया जिन बैंकों को ये बेच रहे हैं। 160 से ज़्यादा हम लोगों ने पीएसयू बनाए जिन पीएसयू को भारतीय जनता पार्टी वाले बेच रहे हैं। आज हमें ये बताओ कि आज 44 लाख करोड़ रुपए का हमने बजट दिया, तो ये ताकत क्या एक दिन की हजम तो हमें हो ही रही है। 1760 करोड़ से 44 लाख करोड़ तक लेकर के आए हैं हम ये ताकत।